बरसाद के शुरू होते ही रेत माफियाओं की मनमानी एक बार फिर शुरू हो गई जिनके आगे प्रशासन भी पस्त नजर आ रहा है हाला कि शिकायत मिलने पर समय समय पर कारवाई की बात कही जा रही है लेकिन सच तो यह है कि नदी में इन दिनों धड़ा धड़ उत्खनन जारी और रेत की जमाखोरी के साथ मनमानी कीमत पर काला बाजारी भी रेत घाटों में सुबह से शाम तक मशीनों से रेत निकालने का काम किया जा रहा है ऐसा नहीं है कि खनीज विभाग के अधिकारियों को इसकी जायनकारी नहीं पर साड़ गाठ ही कहे कि रेत माफिया ब सबी को निर्देशित किया है और जो भी पर्यावरण को उलंगन करेगा उसके उरुत कारवई को